चने की कीमतों में आ रहे तेजी अब थम चुकी है और बाजारों में तेजी से गिरावट होने लगी है। हालांकि जानकारों का कहना है कि त्योहारी मांग के चलते दिवाली तक चना की कीमतों में बड़ी गिरावट की संभावना नहीं है। आंकड़ों को देखें तो पिछले महीने के अंतिम हफ्ते में चना का भाव आठ हजार रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच गया था। अब इसमें गिरावट शुरू हो गई है। इस महीने चना के भाव एक सौ से एक सौ पचास रुपये घटकर सात हजार सात सौ से सात हजार आठ सौ पचास रुपये क्विंटल रह गए हैं। हालांकि महीने भर में चना की कीमतों में पाँच सौ रुपये से अधिक की तेजी आई है। पिछले साल की तुलना में चना एक हजार चार सौ रुपये क्विंटल महंगा बिक रहा है। भारत दलहन और अनाज संघ के सचिव सतीश उपाध्याय का मीडिया में बयान आया है। उन्होंने कहा, ऊंचे भाव पर दाल मिल वालों की ओर से चने की खरीद अब कमजोर पड़ गई है, जिससे इसकी कीमतों में गिरावट दर्ज की गई है। इसके साथ ही खरीदार सरकार द्वारा अपने स्टॉक से बाजार में चना जारी करने और आयात शुल्क लगाने की अटकलों से भी चिंतित है। भारत में ऑस्ट्रेलिया से चना काफ़ी आयात होता है और इस साल वहां इसकी पैदावार में भारी इजाफा होने का अनुमान है। इससे भी चना की कीमतों में नरमी को बल मिला है। ऐसे में बाजार जानकारों का कहना है कि मिल वालों के पास अभी पर्याप्त स्टॉक है। ऐसे में उनकी मांग कमजोर होने से निकट अवधि में चना की कीमतों में एक सौ से दो सौ रुपये की और गिरावट आ सकती है। लेकिन जैसे जैसे उनका स्टॉक कम होगा, वे फिर से खरीद बढ़ा सकते हैं। लिहाजा मध्यम अवधि में चना की कीमतों में तेजी आ सकती है। अक्टूबर के शुरुआत में खुदरा और थोक कारोबारियों की ओर से गिरे भाव पर चना की मांग बढ़ सकती है। साथ ही बुआई के लिए चना की मांग निकलेगी। ऐसे में चना की कीमतों में कुछ तेजी संभव है। Bureau report, Market Times T V.